मेरा नाम विवेक शमय है और मेरा नाम अंकुष गही है और आज की इस वीडियो मेर आपको फ्री भी एच के देट सो गज की प्रॉपर्टी पच्छिम वेर में दिखाने वाले हैं और वो भी पार्फेसिंग अधे शवीडियो काम हुआ ना बहुत बेटर काम हुआ जैसे कि आप लेलो यह स्विच्छ रहा हमारे हो गया यह स्टेंडर क्वालिटी पॉलिक गया है और इसके अंदर जो गैट है हमारी वह फूली कैट है वो ब्स बेस्ट क्वालिटी पी बहुत होती है और यहां जो यह क देटर लगते हैं और देटर के लिए यह वो सारी चाहिशें आपर देखने को बिल जाते हैं और लाइटिंग पूरी क्यांकि यहां पर एक बड़ा सा धरुआज़ा दिया हुआ है जोकी ग्लास है और टूसाइड होने के वह से भी वह बनेफित हैं को लगते लिए अंदर और उससे जो एफेक्ट आ रहा है वह और थोड़ा सा जो कमरा है और बड़ा लगता है और एक हवादार अलगता है और यहां पर एक हैंडल के साथ फुल एंग वाद्रॉब जैसे की नीड है इस चीज की हर बेडरूम के अंदर प्रॉफाइल है बंद कर दो तो एक डिजाइन इन अल्ग बन जाता है थो इस बहुत अच्छा एंडल है यहां अरी सी हैंडल के साथ मैचेंग यहां पे चोटे-छोटे से बहुत अच्छे लग रहे यह बोल्डुक का कॉंबिनेशन बहुत अच्छा थ्राइंडल सारी सीजिए और भार भी माइका अच्छा लगा हुआ सारी चीजे कलर को कॉडिनेटिटेड है अगर फ्लोरिंग के उपर अभी छोड़ा सा कवर चड़ा हुआ है अगर फ्लोरिंग हट जाएगी तो यह सारी चीजे बिल्कुल मर्ज हो जाएंगी बदामी कलर इसको कह सकते है ना और टीवी पैनल देन यहां पर बैट लग जाएग और यहां पर टीवी पैनल और अटैज वाश्रूम वाश्रूम के अंदर अभी बात कुछ हुआ नहीं है एक सर्फ विंडो दिखाई दे रही है मुझा लगता है यह सबसे पहले में खोलना जाओंगा क्योंकि बेंटिलेशन की कोई दिक्कत नहीं आने वाली इस साइड में बाथिंग एरिया देन फ्लेश देन यह वाश्रूशन आ गया यापकी सीट अगई बाइधिंग एरिया यहां पर एक लास की पाटिशन आगी यह बैट्रूम का बात्रूम था जो की एटाइच है और यही पीछे बैक साइड पे छोटा सा एक यहां पर वाश्रूम एरिया यहां तक जाना है तब वुरा यहां तक जा सकते है एसी की बैक साइड यहां पर आजाएगी तार चीजे और पीचे सर्विस लाइन भी काफिक्षी स्रुड़ी है जिसक विज़ाएट से काफी हवादार हो गया है यह नेचे सारा यहां पर ग्रिनाइलिड एकर की चीज की मैं देख पा रहा हु है कि Doors की क्वालिटी, Good की क्वालिटी और पॉल्चिलिंग डीसंसी दिए हुई है. यहां पर बॉल अच्छी है. Doors की जो बिल्ट वार्टी है, मॉल्त अच्छी है. उसे पता नहीं चलारा कि आपको कहां से कर्व कहां से हो रहा है लो तर यहां पर एक वाकिन ग्लोजर देन आपका बैड लग जाएगा और बैड के लावा साइड टेबल भी लग जाएंगे फिर भी क्योंकि कबर यहां पर आगया और अरे कबर भी पूरा फुल लेंग अबड़ दबल डबर डोर के दो यूनित आजाती है और उससे अच्छी ब वाकिन क्लोजर बिल्कुल सामने और वाश्रूम यहां पर हमने देखने को मिल जाता है और इससे भाहर निकलते ही हमार पास एक फ्रेंट में हम बेडरूम देख लेते हैं क्योंकि वह बालकनी के साथ है और दुन पार्क फेसिंग और उसका व्यू मेरे को लगता है कुछ अ यहां पर भी कोई बंदेर यहां तो यहां पर बनाई जा सकती है केंपल तैयर कर सकते हो बहुत अच्छा हम पर इस साइड पर किचन थी हमारा थर्ड बेडरूम जो की फ्रेंट फेसिंग है इसके आगे पाक और एक बड़ा सा दिखाई जीता है ग्लास का और नीचे मार्ब अच्छा जीए अच्छा बेडरूम लेक लेंट अच्छा इस सीलिंग बॉक डिसंट वी एस इंपल काम होगा है और एक फुल लेंथ और दी यहां जिसके अंडर राइग पूरी मैचिंग उसके साथ जो इसके साथ चल रहा हुए हर च्छीज को अच्छा इन बहुत चीज क डीसेंट लुक आ रही है तीनों बेडरूम के साथ हमें अटाइच वर्शों मिल जाते हैं और एक कॉमन वर्शूम का भी कुंसेप्ट यहां पे क्लियर हो जाते हैं सारी एक्सिस्रीज भी यूज हुई हैं आप देखें कवर्ड के उपर यहां फिर इस दोर के उपर सब कुछ लगां को फेमियार के अंदर हमें लॉकेशं की पैसे बिल जाते हैं यहांपे फ्लक हたोड़ी सड़के डेबल साइड पार्क पेसिंग और इतनी चोड होडेंmekों लगता और अब फोद्स अच्छा पाक है, बहुत बड़ा बाक है, बहुत अच्छा ब्लोक है, प्रीमियम ब्लोक है अगर आपने भी यह साथ आएंगे प्रापर्टी को दिखाएंगे, समझिए, देखिए आज पास का सब्सक्रा की एक लगता है, आपका बहुत वैल्यूवल मनी है, बड़ा सोच कर रहे हैं पड़ा बच्ट से देगे नम्रे कॉल कर लिए और फॉर बैली जएन बैलर प्रोपर्टीज मेजस्टिक कर दो कर दो कर दो